पूरे गुजरात का 70 फीसदी मामला सिर्फ एहंदबाद से ही सामने आ रहा है एहंदबाद से लेकर चलते हैं आपको मध्यप्रदेश वहाँ पर अब तक इंदौर खत्रे का सबसे बड़ा सेंटर बना हुआ है लेकिन उजयन में कोरोना से हो रही मौतों का आंक्रा भी डराने लगा है महाकाल के नगरी में लगातार हो रही मौत ने कई रज्यों को भी पीछे छोड़ दिया है उजयन में मौत बनकर घूम रहा है कोरोना कोरोना डरा रहा है क्योंकि वो जिन्दगी पर भारी बढ़ने लगा है मद्ध्रदेश देश के उन राजियों में है जहां आकड़े 3000 के पार पहुँच चुके हैं यहां इन दौर में 1681 कोरोना पीडित हैं और 188 लोगों ने अपनी जान कवाई है वहीं भोपाल में पीडितों का आकड़ा 605 तक पहुँच गया है जबकि 20 लोगों की मौत हो चुकी है लेकिन असल टेंशन तो उजयन में बढ़ा है जहां संक्रमितों की संख्या अभी 204 ही है लेकिन मरने वालों का आकड़ा 42 हो चुका है महाकाल की नगरी में कोरोना काल बन का टूटा है सरकार तमाम उपाय कर रही है लेकिन हालात समलते नहीं दिख रहे चंदरोज पहले ही बड़े अस्तर पर पशासनिक फेर बदल किये गए और सक्ती भी बढ़ती गई लेकिन मौत की रफतार नहीं थम रही मौत के आकड़ों के मामले में उजयन कई राज्यों से आगे निकल चुका है तमिल नाडू में कोरोना पीडितों की संख्या 4058 जबकि 33 मौते हुई है वहीं आंदर प्रदेश में 1717 पीडित हैं और 36 की जान जा चुकी है बिहार में 536 पीडित हैं 4 लोगों की मौत हुई है पंजाब में 1451 सक्क्रमित हैं और 25 लोगों ने अपनी जान गवाई है वहीं केरल में 502 लोग पीडित हैं 4 की मौत हुई है लेकिन उजयन के आंकड़े आपके सामने है उजयन में अभी भी बड़ी संख्या में टेस्टिंग बाकी है ऐसे में आशंका जटाई जा रही है कि आंकड़े काफी तेजी से बढ़ सकते हैं आकड़े साफगवाही दे रहे हैं कि उजयन में कोरोना की वज़े से मौतो का ग्राफ तेजी से ऊपर की ओर जा रहा है क्या मैं मैं साजित आलम के साथ रवीश पाल सिंग उजयन आज तक नमस्कार मैं हूं अंजना ओमकश्यप हमें उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर अंड सब्सक्राइब करना ना भूले